नमस्कार दोस्तों आप सभी का फिर से एक बार स्वागए ता हमारे यूटूब चैनल स्टाडि इन मोबैल जैसा कि दोस्तों आप पिछले तेन दिनों से देख रहे हो हर रोज साम को मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आता हूँ जिसके अंदर जो हम लगबग जो है 100 कुशन कवर करते हैं हर एक वीडियो के अंदर अभी ता हम कुशन नमबर एक से लेके 300 तक हमने कवर करें हैं यानि 100-100 कुशन के 3 वीडियो बना चके हैं यह हमारा चोथा वीडियो है जिसमें नहीं हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें तो हर बार क्यूशन नहीं होते हैं दोस्तों हर वीडियो के अंदर पहले के 3 वीडियो अगर आपने नहीं देखे हैं तो इस वीडियो की निचे description पे click करो more लिखा हुआ है वहाँ पर उसके अंदर scroll करोगे तो link मिल जाएंगे वो वीडियो भी आप देख सकते हैं तो चलिए वीडियो शुरूब पहला क्यूशन देखिए काम सुत्र के परसिद टीका कार का नाम बताइए तो काम सुत्र के जो परसिद टीका कार है वो है ये सोद्र पंडिती पहले क्यूशन आया हुआ है काम सुत्र का बट ये क्यूशन वो नहीं है आप सोच रहे हैं क्यूशन दुबारा नहीं आया उसमें ये पूछा था काम सुत्र के रिचना कार कौन है ये काम सुत्र जो है किस किसके द्वारा लिखा गया है दोस्तों तो लिखा गया है वात्षयाइन के द्वारा किसके द्वारा लिखा गया है वात्षयाइन के द्वारा लिखा गया है कौन सा गरन दोस्तों कामसुत्र और यह जो वात्षया ने कामसुत्र लिखा था इसका टीका करन किया था इसका ससो हाँ जो पहला क्यूशन की है उसके कोडिंग मैं बता दू दोस्तों हमारा दूसरा यूटूब चैनल है औरा जीके क्या है औरा जीके उसके उपर मैंने एक वीडियो डाला हुआ है महतोपुन पुष्टकें और लेख यानि कापी सारी पुष्टकें डाली है जो कुछ नई प अधरा है दोस्तों लेख दोस्तों फ़ेंगे हैं समय है एक उप्सें नंबर गुर्ण यह क्या है गाला के ततों हैं यह क्या है और जैसमें पर्वा था मांड आगे लक्षन देखीगा मैं थोड़ा से यहाँ पर कलर जो है वो चेंज करना चाहूंगा क्योंकि इस में हाँ अब देखिए निमन में से कौन साथ समीप वर्ती वर्ण नहीं है समीप वर्ती वर्ण नहीं है या पूछा है तो यहाँ पर देखिए नीला जो रंग है वो समीप वर्ती नहीं अब देखो बात करें हम सबसे पहले पूप्शन नमबर एक की पीला छीक है अपने आप पे पीला है पीला और दूसरा उप्शन दे रखा है नारंगी नारंगी इसके पास में क्यों है नारंगी रंग बनाने के लिए क्या करते हैं पीला पलस लाल मिलाते हैं तो कौन सा बनता है हमारा नारंगी रंग बनता है तो इसे नारंगी अंदर के भी क्या है पीला है तो ये भी इसके पास का हो गया नारंगी स्पेसल देर का ये भी इसके पास का हो नीले की अंदर कोई भी प्रकार की पीले रंग की मातरा नहीं होती है तो इसलिए नीला रंग क्या इसके समीक पुर्तिवान के अंदर नहीं है चोथा उपसर नहां पर राइट हो जाएगा अगल एक्शन देखिएगा बहिम बेटका गुफाओं की खोज निमन में से किस की द द्वारा की गई थी तो चोथा उपसर नहां पर हमारा राइट हो जाएगा अगल लक्षन देखिए मलना संद्राजकुमारी का चितर बना हुआ है तो देखिए मलना आसन राजकुमारी जो है यह चितर हमारा बना हुए अजनता की गुफाओं कहां बना हुए अजनता की ग पाहुल समर्पन है ये भी आपको याद में रखना है इसके लावा गुफासिंग के अदस के अंदर अगर हम बात करें तो आपका आता है छे दन ते जात तक आता है ठीक है चलिए नेक्स क्यूशन पर चलते हैं नेक्स क्यूशन है हमारा बाग की भाचित्रों का सर्वा परतम परिच्च 1818 में निमन लिखित में से किस विद्वान के द्वारा पत्रिका के मादम से दिया गया था तो बाग जो गुफाए है तो उसका सबसे पहले परिच्च बाग क्या होता भी बाग अब इसनो जंगल टा अब लोग की तेस्वर बोधी सत्वे का चित्र आजंता की किस गुफा में बनावा है तो बोधी सत्वे की जो चित्र बने वो अजंता की गुफा संख्या एक के अंदर बने वे अगला लक्ष्ण देख लेते हैं शेकडों रंगीन अब बरंस सेली के चित्रों का प्रकासन करने वाले चित्र कलब सुत्र जैसे महतोपुन गरंत का असरे पर्थम प्रकासन किया था इसक्योष्ण का जो राइट इन्स रहे वो जेगा आपका सारा भाई मनिकलाल स्री सारा भाई मनिकलाल चोथा ओप्षन यहाँ पर जो आपका राइट इन्स रहे हैं ध्यान रखना है क्विश्चन नंबर 309 अगला देखेगा जेन शेली में करमस है महवीर पार्षो नात नेमी नात वरिसब नात तिर्थंकरों के लिए कौन से रंगों का परतीग है कौन से रंग इनके परतीग के रूप में जाने जाते हैं अब निर्दारित की अब देखिए महवीर जो स्वामी है जेन धर्थंकर है उनका जो रंग है महवीर स्वामी का क्या है पीला है क्या है पीला है पार्षो नात जो है इनका नेला रंग है और जो नेमी नात है दोस्तों इनका काला है और रिसव नात जिनको आधिनात बोलते हैं इनका जो है, वो शवन रंग है तो सबसे पहले पिला देखिंए पिला किसमी है दूसरा नीला नीला इसमी है, फिर काला, फिर सर्वन यैंजी तीसरा ज उप्सन है, वो हमारा यहां पर क्या हो जाएगा, सही answer हो जाएगा next question देख लेते हैं गायक दल का भीती चितर बाग गुफा में जो है कौन सी गुफा में मिला है दोस्तों तो बाग गुफा के अंदर जो गायक दल का जो चितर है वो बाग की गुफा सिंक्या चार के अंदर मिला है और गुफा सिंक्या बाग की जो चार नम्बर है उसको रंग मेल करते हैं अगला क्षिण देखिए परशित चितरकार बीहजाद ये क्या है बीहजाद है वियाद रखुटे के वीहजाद टाइपिंग में मिश्टिक है बीहजाद कि समराट की समग्या था यानि जो मुगल सेली के एकलाकार है बीहजाद तो मुगल सेली के अंदर जो मुगल राजा थे किसके दरबार में एकलाकार था बीहजाद दोस्तो बाबर के काल में था किसके काल में बाबर के काल में था और बीहजाद को क्या कहते है एक संग्या दीगी अब पूरुवे का राफियल भी कहते है अकबर नामा का पर्शी चितर कौन सा है दोस्तों अकबर नामा जो है इसका पर्शी चितर है जो सलीम के जनम का उत्सो बनाते है राजकुमार जो सलीम है अकबर के बेटे उनके जनम का आनंद उत्सो मनाती भी ठीक है सलीम का वर्तमान में नाम पढ़ा था कि चल कि क्या पढ़ा था जहांगिर जहांगिर की बच्पन के नाम क्या था सलीम था क्यों कि सेखू सलीम बाबा जो थे सलीम चिस्ती की दरगा से एक सलीम चिस्ती उनके आसिरवात से इनको जो पुत्र की प्राप्ति वी थी इसलिए उसका नाम सलिव रखा था अगला किशों देखें कि मनसूर चितर में शिदस्त कलाकार है तो मनसूर दोस्तों ये भी मुगल शेली के कलाकार है और जांगिर के दर्बार में ये कारियत थे पर्षित पक्षी चितरकार थे पसू पक्षी वनस्पतियों के चितरे बनाते थे तो दूसरा उपसे नहापर क्या हो जाएगा राइट अगला किशों देखें बीजापुर के विशाल दुर्ग संत मजरा महल गौल गुमबद आदी की विशाल भावनों में अस्थापतिया का जो समन्नवय दिखाई देता है वो किस प्रकार का है इस क्यूशन का जो राइट अंसर है वो जैग आपका हिंदू और मुसलिंग दोनों का केस में समन्नवय दिखाई देता है बीजापुर के जो दुर्ग बने है या गौल गुमबज में ठीक है अगल अक्शन देखेगा हम चोर पंचासी का गरंत का सरेश्ट चेतर कौन सा है चोर पंचासी का जो गरंत है इसका गरंत का सरव सरेश्ट चेतर कौन सा है यह जाएगा चंपावति वि पिलहन के द्वारा लिखी लिए अगर लेक्शन देख लेते हैं साउंद सिंग का उपनाम क्या है तो जो जो नागरी दास थे और ये किस के सेली के कलाकार है किस सेली के हैं किसन गड़ जिसके अंदर मौर दोज नियालचन थे उन्होंने एक बड़ी पैंटिंग बनाए थे अगर लेक्शन देखें कोटा सेली का प्रमुक चितर कौन सा है तो कोटा सेली तो ये क्या है शिकार दर्शे के सरवादिक चितर बने हैं अपर ये याद रहा है इसकी विशेस्ता क्या है शिकार दर्शे के तो इसमें क्या हातियों के लाड़ाई इस परकार के चितर बने हैं तो पहला उक्शन अगले लक्षिन हैं राजा रवी वर्मा के कलागरू कौन थे तो राजा रवी वर्मा के कलागरू थे अल्लागरी नाइडू कौन थे कलागरी अल्लागरी थे तीसरा उप्षिन आपके राइट हो जाएगा अगले लक्षिन देखिए विदेशी होने के बावजूद किसने कलाशिक्षक के रूप में बार्त पनाने के लिए का था या निए विदेशी होने के बावजूद भी कौन थे जिन्हों ने कलाशिक सक के रूप में भारतिय कला को पनाने के लिए गाहता वे इस कुशण का जो राइट और विहार किस यूग की देन है अस्तूप, चेतिया और विहार जो है वो किस युग की देन है इस क्यूशन का जो राइट अनसर है वो जाएगा आपका सुंग काल किस युग की देन है सुंग काल की तो दूसरा उप्ट हो जाएगा अगर लक्षियों देख लेते हैं सुंग कालीन शिल्प किस दरम से प्रभावित थे सुंग कालीन शिल्प जो है वो किस दरम से प्रभावित थे वई तो ब्रहम, बोध और जेन तीनो धरमों से क्या थे प्रभावित थे चोथा ओप्टन यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा राइट इंसर हो जाएगा सुंग काले इन जो सिल्क पे वो किस दर्म से पुरावी थे बोध जेन और ब्राहमन चोथा अपसना पे राइट हो जाएगा अगर एक्शन देखिए सांची स्थूप की खुदाई विशेस्त है नकासी जान पड़ती है सांची स्थूप की खुदाई है वो किस परकार की नकासी की रूप में जान पड़ती है तो दोस्तो इस क्यूशन का जो राइट इनसर जाएगा हाथी दान्त यानि सांची का जो स्थूप है वो द्रम का मौरिय कालम में बना था बाद doiस उंकाले पत्रों से इसका निर्माड है वहां पर अगर देखे ऊज़र एसे लगता है की वहां पी जो नकासी की गए डिजाइन जो किया गए पत्रों पर खुदाई की गए वो ऐसे लगता हाथी के दान्त के अउपर खुदाई की गए जैसे हाथी के दान्त कह पर खुदाई करीबे म्यूजियम के अंदर देखि और देखिये होगे नेशनल प्यूजियम दिल्ली वहां पर इस परगार का हाथी का दान्त उसके बहूँ शुन्तर तरीके सरे बारेकी से खुदाई करीवे़ डिजाइनिंग किया गया है तो ऐसे लगता है, यहांथी की दान्थ पर खुदाइय करीवीय है है तो यानि आदि आदान्थ पर खुदाइय करना और पत्थर पर खुदाइय करना दिन रात का अंवान ELE전CTION है वरूट में सांची की बांती मुर्ति का भाव है यहाँ पर तिर्थंकर की जो मुर्तिया है वो वहाँ नहीं बनी हुए है सांची की तरह भरूत को नहीं बनी हुए बुद्ध के पुरुजनम की अदारित कताई हैं क्या कहलाती है भी बुद्ध के पुरुजनम की जो कताई होती है नारंगी के अंदर लाल है, लाल लारंगी में लाल है और यह विला, तीनों के अंदर लाल का मिष्ण है, यह क्या समीकवस्त रंग है, अगल एक्षोन देखिए, किन गुफाओं को पंच पंडू की नाम से जाना जाता है, तो दोस्तो, इसक्यूशन का राइट न सरो जाएग आपका बाग की जो गुफाएं हैं, उनको पंच पंडू की नाम से जाना जाता है, अगल एक्षोन देखिएगा, पोथी चितन का प्रारम की सेली में हुआ, पोथी चितन का जो प्रारम है, वो जेन सेली के अंदर और मध्यकाल के अंदर पोथी चितर बने थे दोस्तों, अ कन्फ्यूजमन्स उता है, कलहन ने कौन शरी कीती, राज तरंगे, मुगल जो सासक है, अपने साथ भार्ची के लाकारों को लेकर आए थे, यह याद रखना है, तीसरा उप्षन राइट हो जाए, अगल एक्षन देखिएगा, मुगल शेली की पतन के बाद की शेली का जनम हुआता, जब मुगल शेली और अंगजेब के काल में खतम हो जाती है, तो उसके बाद एक सैली का उद्वह होता है, वो आती है, कमपने शेली, क्योंकि मुगलों के बाद में भारत में क्या थे बरेटिस इस इंडिया कंपनी यानि अंग्रेजी शरकार अंग्रेजी हकोमत जो है भारत के अंदर आ गई थी अंग्रेज भारत पर राज करने लगे थे तो अंग्रेजी कलाकार आए थे कुछ और इंडियन कलाकार थे तो वो रिंतिम चितरगार के रूप में इस्वरी परशाद को जानते हैं इस्वरी परशाद को जानते हैं आगे लेक्शन देख लेते हैं चिनारवक्स पर गिलेरियां चितर में गिलेहरी बनाने वाले चितरगार का नाम बताना है तो वो थे अबुलहसन कौन थे अबुलहसन 75 का फार्सी अनुवाद बताईए तो 75 का जो फार्सी में अनुवाद है वो कहलाता है अनुवार ए सुहेली क्या कहलाता है अनुवार ए सुहेली अगला किशन देखिए कांगडा सेली में चितरन का विशे नहीं है तो कांगड़ा सेली में रसिक पिरिया, रामायन, महाबार्द, इनका चितन हुआ है, पचिततर का नहीं हुआ है तो चोथा उप्सन हमारा यहां पर क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा अगर लक्षिन देखेगा, चितन्य का ग्रह प्रित्याग चितर किस ने चितरित किया तो चितन्य का ग्रह प्रित्याग जो चितर है दोस्तों ये चिति अंदर नाथ मजूमदार ने चितरित किया था यहां पर पहला option किया है बिलकुल है, right answer हो जाएगा, अगर अक्षिण देखिएगा, अंतराल में गहराई दर्सानी पर क्या परदर्शित होता है, अंतराल के अंदर गहराई दर्साते हैं तो हमें क्या प्रिप्रेक्षिये, प्रिप्रेक्षिये क्या है, 3D बनाने के लिए, चित्रों में गैराई दर्शाने के लिए च्छाया प्रकास का इस्तेमाल किया जाता है तो इसमें राइट एनसर पहला उप्सन होगा है अलेक्शन देखिएगा हर समाता मंदिर की मुर्टियों के कारण कौन सी जगए परसीद है देखिए हर समाता की जो मंदिर है वो बने वे कहाँ पर आभा नेरी कहाँ पर है राजस्तान के दोसा जिने काहक है दोसा जहां पर क्या बनी वी Whenever एक परशीद चांद बावरी बनी है वही क्या यान पर चौत्था उप्सन आपका राइट हो जाएगा नेक्श्त देखिएगा ऐलिफएंटा में किस सदेवता की मुर्टि पर और समंदर के अंदर कुछी दूरी पर एक टापू है जिसका नाम है धारापुरी उसके उपर यह अलेफेंटा की गुभाई बनीवी हैं और यह जो मुर्तियां हैं वहां पर किसा देवता की सबसे ज्यादा बनीवी है तो वह बनीवी वह वस्तोसिव गवान की समदित जह पर विमल सहे मंदिरी वी बना हुआ है अगल अगर एक्शनướcारू सारनाथ का सिहे स्तंब किसके सालनकाल में निर्मीत हुआ है और चामर इसल्प है चामर ग्रेंटी जो शिल्प है दोस्तों ये क्या है कुसान स्वरी मौरिय काली नहें चमरी लिये वे मैला क्या करती बनी वे बड़ी परतीमा बनी वे अदमकद और इस वे ओपदार सम्कीली पॉलिस भी की गई है ये क्या है मौरिय काली अगल अक्षिन देखिएगा प्रातात्वी के अस्थल लोथल कहां इ चितरकार थे तो बेसों के चितरकार के रूप में कौन जाने जाते है परमानंद चोईल या फिर इसको सोटें बोले तो पी अन्य चोईल ये राजस्तान के एक इक अलाकार है वही कोटा मिजन में अगल आक्षिन देखिए संथालों का बसंत उस्वे के चितरकार कौन है संथालों का बसंत उस्वे किस ने बनाया था तेयब महता जो है उन्होंने संथालों का बसंत उस्वे क्षितरा करती को निर्मान किया था नाइक्स क्यूस अगर देखें तो इसमें लिका हुआ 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 इस पर बना हुआ हैं? यह देखे किस पर बना हुआ है? यहाँ पर right answer हो जाएगा आपका काट के इननास कपड़ेपी बना हुआ भी, कागज पर बना के फिर उसको कपड़ेपर चिपकाया गया यहाँ पर डूसरा option आपका right हो जाएगा अगर लक्षन देखिएगा कुंडल चितर किन देशों में बनाएगे कुंडल चितर किन देशों में बनते हैं भई इसके सुनका राइट एंसर है चीन में, जापान में और भारत में कुंडल चितर बनते हैं कुंडल चितर क्या होते हैं इनको क्या है बनाकर कि और उनको क्या है स्क्रोल किया जाता है उनको राउंड में लपेटा जाता है ये कहलाते है कुंडल चितर अगर लेक्षिन देखेगा कुसान राजवन से अपनी चर्मोद कर्षपर किस के सासन में आया था कुसान राजोंस अपने चर्मोद कर्षपर रहा है वो किसकी सासन में आया था तो इसकी सासन का जो राजा कनिशक के समय अपने चंदमोर्ष कर्षपर आया था तीसरा उप्सनिया पर राइट हो जाएगा अगल अक्षिन देखे अर्थुना मंदिर समय किस जिले में इस्तत है अर्थुना जो मंदिर समय किस जिले में इस्तत है तो बांस वाड़ा के अंदर क्या है अर्थुना के मंदिर बने वे हैं तो पहला उप्सनिया पर राइट हो जाएगा अगल अक्षिन देखे वह कौन सा कलाकार है जिनने उनके वास्तविक नाम के पेक्षा उनके नाम मनीदा की रूप में अधीक जाना जाता है इसक्यूसिन का जो राइट एंसर है वो होजेगा आपका के जी सुबरमनियम को के से उपादी के नाम से जाना जाता है अगले dakcion दे रहे हैं, भई सही मिलान करना है, क्या करना है सही मिलान एक साइड में कलाकर हैं और उनकी क्या हैं चितरा करतिया दी हुई है तो देखेगा, नंदलाल बोस, नंदलाल बोस के दोरा कोन सी बनाएगी है यहां पर देखेंगे एमेब हुसेन किसकी बनाएगी है गई एमेब हुसेन की मदर ट्रेस आपको पता है और नंदलाल वोस की दोरा बनाएगी कौन सी है नंदलाल की उसा अनुरूद बनाएगी है अमरता सेरगिल ने पाड़ियां बनाई है और राजा रभी वर्मा ने क्या बनाया है सोरी राजा रभी वर्मा है उन्होंने बनाया उसा अनुरूद और नंदलाल की क्या है बिसम ठीक है तो यानि ए का क्या हो रहा है ए का बी है और बी का ए है ठीक है इससे देखो किसमें देख है A का B और B का A ये देखो उपसन नमबर तीन आपका राइट अनसर हो जाएगा अगल एक्षिन देख लेते हैं तोड़ासा जूम जादा हो रखा है इसको देखिएगा कफन दे रखा है कि बाबर इरान से दो चितरकार लेके आया था बिलकुल सत्य है मीरसेद अली और अब्दुसम्द को तरक देर कहे कि मीरसेद अली और अब्दुसम्द दोनों चितरकार वैक्टी चितर में पारंगगत थे तो इसकी सुन की अगर राइट अनसर की अगर हम बात करें तो इसमें हो जाएगा दोनों ही क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे, सत्या नहीं है ये ये, क्यों है, अब देखो, बाबर सबसे पहले आते हैं, तो बाबर किसको लेके आते हैं, बीहजाद को लेके आते हैं, जिसे पुरुगा का राफेल कहते हैं, हुमाईयू लेके आते हैं इन दोनों को, तो यह बिलकुल ही गलत हो जाएंगे क्योंकि एक ग्रामिड प्रेस के अंदर एक दर्शी चीतर बढ़ाएं माहीर था तो यह दोनों ही क्या है गलत हो जाएंगे अगर अक्षिन देखेगा थोड़े क्योंको बढ़ा कर लेते, बोड़ों में जो बोड़ धरम है उसमें मुर्थी पूजा का समर्णतार क्या लाया, यानी बोड़ धरम के अंदर मुर्धी पूर्ज़े करने वाले जो समपर्दायक था, वो कौन साथ था, यहां पर जो आपका राय टन्स रखो जायेग का हीनियान बो धर्म के दो समपरदाय थी दो साक्रें थी एक महायान थी और एक हीनियान हीनिवाने आले क्या हैं बो धर्म के अंदर गुद्ध की मुर्ति बनाकर पुजा करते थे और यह जो महायान है यह क्या है पर्तीक जो है उनकी पुजा करते थी नेक्स कुरिशन देखेगा अम्राउती कला की प्रमुक विशेस्ता है अम्राउती का दूप है वहाँ की जो कला है उसकी प्रमुक विशेस्ता क्या है देखेए वो कला कर्तियां बनाएगी अगलेक्शन देखिए की शिला मेखों की अदार पर कुसान काली मतुरा का समय माना जाता है याझीुकशान काली मतुरा कुछा काल आ क्या है पत्रों पर लेख लिख है अनसे कि अकोर्डी मुष्भ इसका to the right है वह आएगा दूसरी सदी से लेकर शर्टी स्थाप्डी दूसरी सित्य पेहले उसरी इसा पूरु है दूसरी सथे लेकर शर्टी स्थाफ्डी तुक ट्रूंट अगे लेक्शन देखे, सिंधू, काबूल, स्वाथ, नदियों की गाटियों से गिरा परदेश, कौन सा परदेश है वही? सिंध, काबूल और स्वाथ नदियों से गिरा गए उन्दार था, ठीक है? गांदार की मुर्तियों के विश्य में पुरुए सूची त्यार करना बुद्ध के विश्तरत जीवन चरीतर लिखने के सम्मान है यानि कि गंदार के जो मुर्थी है ना उनके विश्य में पुरू है सुची त्यार करना बुद्ध के जो विश्तर जीवन चरीतर लिखना है उसके समान है यह कतन किसका है तो इस क्यूशन का जो राइट एंसर है वो हो जाएगा आपका मार्सल जोन मार्सल ने यह कतन का था चोथा उप्षन अगर लेक्शन देखिएगा गंदार की कुसान युगीन मुर्ति कला की और सुरय पर्थम किसने ध्यान आकर्ष्टित किया था गंदार जो कला उसको समसे पहले किसन ने ध्यान दिया था वही तो यह थे जेराड कौन थे जेराड पहला उप्षन हो जाएगा एलेक्शन देख लेते हैं गोदावरी तथा कृष्णा नदियों के बीच मुर्ति सिल्प का कौन सा गंदर है गोदावरी और कृष्णा इन दोनों नदियों के बीच में कौन से थी अमरावती का जो स्थूप है वो आपका गोदावरी और कृष्णा नदियों के बीच में था एलेक्शन सारनाथ की दो प्रसिद मुर्तियों के नाम क्या है तो सारनाथ के अंदर दो प्रसिद परतिमाओं के नाम बतानी है तो देखे एक तो है धरम चक्र प्रतन बुद मुलाओं दूसरा विसाल बोधी सत्वे के परतिमाओं ये दो क्या हैं मुर्तियों हैं सारनाथ की फेमस अलेक्शन धरम राजी का स्थूप धरम राजी का स्थूप की समराट दोरा बनाया गया तो धर्म राजी का स्टूप जो है स्मराट असोग के दोरा दोस्तों स्मराट असोग मौरियकालिन सा सक उन्होंने क्या कराता है धर्म स्टूप बनाए थे वो धर्म को परचार परचार करने के लिए लारगलू अपतर से स्टूपों का निर्मान करवाया था बताया जाता है कि मुझे काल में लागबग 84,000 स्थुपों का निर्मान हुआ है भी हर कौने कौने में ठीक है अगलेक्शन देखी विहार में बनी बेठक को कहते हैं विहार क्या चीज़ होते हैं विहार के अंदर एक बेठक बनी होती है उसे क्या कहते हैं अभ्यागत ग्रह क क्या क checking हैं चीज़ा कहते हैं घृक्षन गुपत कालिन मंदिरों के मुख्याँग बताई गुपत काल के अंदर मंदिर बनी मुख्याँग चैघती क्या है कि जगती फिर गरभ ग्रेभ या परवेश द्वार मंदा पोर्शिकर उस परकार के जो मंदिर बनी होते हैं ठीक है स पर पिर यह इसके आंग है याद रखना है मंदिरों का सही काल करब में अगर रखे ही परशुरामेसुर का मंदिर खुजराओ पर जगन्नात का फिर उसके बाद कोनार का सुर्ये मंदिर और तीसर आप सुन यहाँ पर है राइट आता है मंदिरों के बारे में डेटेल से वीडियो बनाई हुए हमारे यूटूब चैनल पर डेट्टूब बताई हुए उनकी किस ने कहा किस परकार बने किसे नहीं में सारी जान करें आपको दे रुखिए अगर एक्शन देखिए विश्वय परसी दिलवाडा का जे अमान भंग के दोरा करवाए गया है पहला उक्षन आपके राइट हो जाएगा अगर लेक्शन देखिए दिलवाडा के अंदर जो तेजपाल मंदिर है उसकी बड़ी सी एक अलंकर्द छत है इस परकार कटोरी की तरह उसके अलंकर्द किया गया बड़ी सी चत है उसको स्प पतिमाई किस परकार की ज्यादात रहत उसमें आधिनात और इसफञा क्यों कि यह जेन धरम की समंदीत है वह जेन मंद्र है दिशन द्रथंकरों कि वहाँ पर फरतिमाई लगी ए उसा राने हुज्जा के मुर्तिशी लोंपर किसका परभाव है तो यहां पर देखिए हें र मूर जो फापवादी कलाकार हींड्री मूर क्या है यह Western के फापवादी कलाकार है वह Audrey मूर उनसे प्रवावीत है अगे लेक्सन देखिए Ivax की स्थापना मी किसका है मुंन ले योगदान रा it Ivax जो है इसकी स्थापना की अंदर उक्तिल बंदू दिन्वी के जो कलाकार है उनका मैतोपण योगदा ने रहा है अगर लेक्शन देखिएगा मेसूर वैब बनारस हिंदू विस्विदाले में डॉक्टर की मानत उपादी किसको मिली थी मेसूर और बनारस हिंदू विस्विद अगर लेक्शन में भारती संद्रे सास्तर में पास्ते कौन विश्ष्टर परवर्ट तक माने जाते हैं इसक्यूसन का तो राइट अंचर बोजएगा आपका अभी नो गुप्त परवर्ट तक यही माने जाते हैं बाद में उन्होंने क्या है रस जोड़ा था नौवान सां चीक है अधुनिक कला के जनमदाता माने जाते हैं अगर अक्शन देखिए का बहुत इशानदार क्यूसन है सही से मिलान करना है क्या करना है सही से मिलान करना है देखिए द्वार का परशाद सर्माइन उन्होंने एक परसो पिड़ा बनाया हुए तो एका भी देख लो दो अगर आधेगे प्रमान्दे चोईल बेशों के चितेरी चिने का जाता है उन्हें उन्हें गनगोर की सवारी भी बनाया था तो B का सोरी गंगोर की स्वारी इसकी नहीं है वई गोर्दनलाल का ये तो देखिए पी एंट चोईल ने बनाया है कुन सा डेफ ये खिड़किया है वई परमनल चोईल की तो बी सी ये आ जाएगा और सी जो है करपाल सिंसेकावत का डेफोडिल है और गोर्दनलाल का क्या है जो सही मिलान करना है किया करना है सही मिलान करना है देखिए तेस्ग बूजराल दे रहता है सबसे पहले तो 37 गूजराल जो है ये क्या मियूरल का लाकार है कि आगर बातकरें कि वह वास्ट तकनिकowers कांद आ के घृग ओर इसके बाद कि या दे dabei दो 6 B का A, चोथ एप्सन में दे रख है, पहला उप्सन कट हो जाएगा, B का C दे रख है, यहां पर चोथा उप्सन आपका राइट हो जाएगा, अगर लक्षुन देखिएगा, साहब दीन और मनुहर चितरकार किस सेली से सम्मधित है, यहां पर मेवाड से सम्मधित है, दूसरा परभावित थी ओंगाई निर्मित निर्मित नटराज सी मुर्ति का माध्यम क्या है तो वो मुर्ति का माध्यम क्या है तो कांसी ये दात्तों की मुर्ति मिली है ये कांसी मिली है तंजावर तमील नाडू सी ठीक है वहां से मिली भी है एक लेक्शन देखिएगा निमन में मुर्तिकार कौन नहीं है निमन में मुर्तिकार कौन नहीं है तो लक्समन पे जो है इनमें से कहा है मुर्तिकार नहीं है चोथा उप्षन आपका राइट हो जाएगा अगल एक्षन दिखिएगा बरलीन मोटसो का गोल्डन बियर अंतराष्टिय पुरुसकार किस भारतिय चितरकार को मिला था दोस्तो बरलीन का गोल्डन बियर अंतराष्टिय पुरुसकार जो है वो किस भारतिय चितरकार को मिला था तो इस क्यूसन का जो राइट है वो जाएगा आपका M.F. हुसेन को मिला था किसको मिला था M.F. हुसेन को गलेक्षन दिखिएगा माराजा स्कूलो फार्ट एंड क्राप्ट के उपाचारिय पद पर रहते वे किस चितरकार ने बंगाल स्कूल का प्रचार परसार किया था तो ये जो क्यूसन है दोस्तो दो बार आगया साए इसका राइट हैसन कौन चा था सेलेंदर ना थे डे जैप्पूर के अंदर पराचारिय बने थे अगले लेक्शन देखिए अस्टेला क्रेमरिस ने किस कलाकार को भारतिया गनवादी चितरकार का था तो ये किस को का था भई इसकूसन का राइट हैंसर हो जगा गगेंदर नार्टेगोर को का था पहला उप्शन अगलेक्शन देखिए बंगाल स्कूल को विस्तार देने में किस कलाकार का योगदान नहीं था तो बंगाल स्कूल के विस्तार करने में जो योगदान देने वाले कलाकार नहीं थे वो थे राजा रवी और माई राजा रवी ना किसे थे कंपनी शेली को योगदान देते थे पहले ठीक है अलेक्शन जूट की रसी डोरी सिर्फ बनाने वाले महिरा मुर्तिकार का नाम बताईए यानि धागे जुहरेस में जूट की रसी डोरी बगेरा लेके उनसी सिल्ब बनाते थे भून करके तो ये कलाकार कौन सी है इसकिसन का right answer हो जेगा मरेनयालनी मुकरजी पहला अपसा अगर लेक्शन दिखिये देव के नंदन सर्मा की करम भुमी थी तो देव के नंदन सर्मा की करम भुमी भी थे मेंदर कुमार सर्मा जिसको सुमहेंदर भी बहुते हैं गलाक्षिन देखे वरिष्टा के दार पर सही करम चुन है वरिष्टा के आधार पर यहां पर देखिएगा एहम फुसेन फिर ऐसे चरजा फिर सतीस गुजरा आगति इसरा अपका रैट जगा अगलाक्षिन दे गुलाबी रंग से बनाए थे और कुछ समय ब्ल्यों के लर्से बनाए थे अगले लग्सिन देखिए बेल को कि चित्रित किस नहीं किया था बेले जो है नर्थियों को किस ने चित्रित किया था इसके सुनी कर लाइड देगा ने का पूरा नाम एद गार देगा यह था ब्रूस फूट नाम का एक व्यक्ति था उसने खो जा था प्लावरा महेक है वही मद्रास के समीप में खो जा गया सबसे पहले इस तर अलेक्शन देखिए आलंबन व्य उद्धीपन किसके प्रकार हैं यह विभाव के प्रकार हैं दूसरा आपका क्या हो जाएगा राइट कर जाएगा अगर लेक्शन देखिए कोलाज का प्रार्म हुआ तो कोलाज का किस से प्रार्म हुआ था घंवाद से पाफले पिकासो जो जो ने कोलाज आला करतिया बनाई थी घंवाद जो है कोलाज से प्रार्म हुआ था अगर लेक्शन देखिए का सही मिलान करना है इसमे सबसे पहले देखिए चिनार वरक्स चिनार वरक्स ये वेस्टन का लाकार किया है चिनार वरक्स वो नहीं है मुगल सेली वाली या अबुल हसन वाली ठीक है तो इसकी सुनका देखें चिनारवर्क्स का मिलान करें सबसे पहले हम तो चिनारवर्क्स है वो मोने ने बनाई थी किस ने बनाई थी मोने ने बनाई थी एक आसी देखते हैं तो एक आसी उप्सन नमर एक और दो में दे रखते हैं चलिए अगला देखते हैं ओलम्पिया ओलम्पिया किसकी है भी यह बहुती फैमस है आप सब्सक्री को पता होगा ओलम्पिया ओलम्पिया किसकी है तो यह आपकी मौनी की किसकी है सोरी ओलम्पिया मौनी की नहीं भी मानी की है चिनारवर्क्स है मौनी की देखो एक है मानी और एक है मौनी दो नहीं तरह मोनी की चिनारवक्स है और मानी जो है ना इनकी है अलम्पिया यानि B का B देखते हैं तो दोनों में दे रखा है उसके बाद देखे हैं बेलेली परिवार ये छोड़ो सनानमगन यूतिया अगर आपको पता है तो D का मिलान कर लो सनानमगन यूतियां किसकी है रेनवार की है तो D का D और C का क्या हुजएगा A देखा की कैसी है बनेले परिवार यहाँ पर दूसरा जो अप्षिन है वो आपका राइट हैं सुरूजएगा ठीक है तो यह था आज की क्लास का लास्ट जो क्यूस्शन आसर करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर आपने वीडियो अच्छे सी कंट्यूनी से देखा है तो दोस्तों मैं गरेंटी लेता हूँ आपको आने वाले अगामी जो बर्ती प्रिक्स है उसके अंदरा बहुत अच्छा स्कोर कर पाओगे क्योंकि यह ऐसी क्यूस्शन है जो एक्जाम में आती है बार-बार कुछी जाती है कुछ नए क्यूस्शन लेकर आया हूँ यह वीडियो सारे देखो चार से क्यूस्शन कवर हो जाएंगे फिर नेक्स्ट एक क्लास लेकर आएंगे जिसके अंदर हम सोक उसने और लेकर आएंगे चिक है धन्यवाद हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों हमारा जो सेक्ट चैनल है औरा जी के उसको भी स्पोर्ट करेंश के नीचे दिस्क्रिशन में लिंक मिलेगा उससे मिलेगा उसे भी जाकर कि आप लोग अमेज़ स्पोर्ट कर सकते हैं धन्यवाद